जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और daily current affairs के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम 8 October 2020 से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आइए पहले प्रश्न के साथ में शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न मैंने आपसे पूछा था कि ध्वनि को मेजर करने की जो यूनिट है उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, इसका नाम होता है डेसिबल। क्या? डेसिबल जो इकाई होती है उससे हम लोग साउंड को मेजर करते हैं। ब्लैक ब्यूटी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर कई सारे लोगों के द्वारा अलग-अलग दिया गया था, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये सारे प्रश्न आपके RRB NTPC के होते हैं, तो ये प्रश्न RRB NTPC का था और इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मार्स प्लानेट का एक पत्थर है। कौन सा? मार्स प्लानेट का एक पत्थर है। और 2015 की बात है जब अफ्रीका के रेगिस्तान में इसी प्रकार के एक पत्थर की खोज हुई थी। विश्व कैंसर दिवस की बात करते हैं तो ये आपका होता है 4 फरवरी को और I can I will इस बार यानी कि 2020 का इसका विषय था। मिस्र का जो सबसे बड़ा पिरामिड है इसका नाम है कुफू। क्या नाम है? कुफू या फिर गीजा। और स्टेट ड्राइव पुस्तक की बात करते हैं तो इसके लेखक हैं सुनील गावस्कर। कौन? क्रिकेटर सुनील गावस्कर इसके लेखक हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वह आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है KV GuruJi और वहां पे आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के ऊपर मैं डेली आपसे क्विज भी पूछता हूं, तो इसीलिए अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको आप ज्वाइन जरूर कर लें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आता है और आप चाहते हैं कि इसी प्रकार से बेहतर कंटेंट मैं आपको देता रहूं, तो फिर आप वीडियो को लाइक करने के साथ-साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर किया करें। और आज शाम की जो वीडियो है उसमें हम लोग पहले वीडियो के अंतर्गत 2020 में जो भी आपके सैन्य अभ्यास हुए हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे। और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम लोग जिन उत्पादों को 2020 के लिए जीआई टैग मिला हुआ है उनको डिस्कस करने वाले हैं। तो टॉपिक वाइज current affairs की जो सीरीज है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें कुल मिलाकर के 25 वीडियो होंगे जिसमें हम लोग सभी टॉपिक वाइज current affairs को कवर करेंगे। तो चलिए अब देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। प्रत्येक वर्ष विश्व कपास दिवस यानी कि वर्ल्ड कॉटन डे कब मनाया जाता है? तो ये दिवस आपका होता है 7 October को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो वैश्विक स्तर पर जो हमारा कॉटन होता है इसके महत्व को चिन्हित करने के लिए यह दिवस प्रत्येक वर्ष 7 October को मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, पिछले वर्ष विश्व व्यापार संगठन के द्वारा इसको मनाए जाने की घोषणा की गई थी। कब? पिछले वर्ष इसको मनाए जाने की घोषणा की गई थी, यानी कि ये आपके विश्व कपास दिवस का दूसरा संस्करण है। और विश्व व्यापार संगठन की बात करते हैं तो गैट के स्थान पर इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस को की गई थी। मुख्यालय इसका है आपके स्विट्जरलैंड के जिनेवा में और वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं रॉबर्ट एजेबेडो। अगला प्रश्न हमारा नोबेल पुरस्कार से जुड़ा हुआ है। तो वर्ष 2020 के लिए रसायन शास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये पुरस्कार मिलेगा इस बार दो लोगों को। एक तो है इमैनुअल चारपेंतियर और दूसरी आपकी हैं जेनिफर ए डोडना। तो इन दोनों को मिलेगा, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब इन्हें ये पुरस्कार मिलेगा क्यों, इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो बेसिक आप जान लीजिए कि जीनोम एडिटिंग के लिए इनके द्वारा CRISPR Cas nine D N A के एडिट करने के लिए एक प्रकार के तकनीक का विकास किया गया था और इसी के लिए इन्हें यह पुरस्कार मिलेगा। बात करते हैं इमैनुअल चारपेंतियर की, तो ये आपके फ्रांस की एक वैज्ञानिक हैं। और बात करते हैं जेनिफर ए डोडना की, तो ये आपके अमेरिका की एक नागरिक हैं और इन दोनों को संयुक्त रूप से जीनोम एडिटिंग के जो तरीका है उसके विकास के लिए पुरस्कार दिया जाएगा। और यहाँ पर रसायन शास्त्र में जो भी आपके विजेता होते हैं उनकी घोषणा स्वीडिश अकादमी ऑफ साइंसेज के द्वारा की जाती है। कुछ और चीज़ें आइए केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, दो लोगों को यह पुरस्कार इस वर्ष मिलेगा और आपको यह ध्यान रखना है कि फ्रेडरिक सेंगर ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने रसायन के क्षेत्र में दो बार यह पुरस्कार जीता है। वहीं पर फ्रेडरिक जोलियट, इन्होंने सबसे कम उम्र की आयु में केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल पुरस्कार जीता है। और एक नाम आपको जरूर याद रखना है जो कि है जॉन we good enough का। इनको पिछले वर्ष ही नोबेल पुरस्कार मिला था और वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा ईयर की आयु में, यानी कि सबसे ज़्यादा एज में नोबेल पुरस्कार पाने वाले ये विजेता हैं। सत्तानवे वर्ष की आयु में इनको ये पुरस्कार मिला था। और सबसे कम उम्र में किसे मिला था? तो सबसे कम उम्र में मिला था ये पुरस्कार पाकिस्तान की जो है समाज सेविका मलाला यूसुफ जई को। अगला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक बल के अपतटीय गश्ती पोत यानी कि ऑफ शोर पेट्रोल वेसल विग्रह को किस राज्य में जलावतरण किया गया? तो इसे जलावतरण किया गया है तमिलनाडु में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो तमिलनाडु की राजधानी आपको मिलेगी चेन्नई में, और चेन्नई में ही आपका है कट्टुपल्ली बंदरगाह, जहां पर इसे जलावतरण किया गया है। अब इसके बारे में आपको कुछ और चीज़ें ध्यान रखनी है, जैसे कि जो हमारे ऑफशोर पेट्रोल वेसल होते हैं इनका मुख्य काम होता है कि जो भी हमारी काफ़ी लंबी तटरेखा है इसकी निगरानी करें, और इसके अलावा अगर किसी प्रकार की भी तस्करी यहाँ पर की जाती है या किसी भी प्रकार का अवैध काम होता है तो उन सभी कामों से निपटने के लिए इस प्रकार के ऑफशोर पेट्रोल वेसल का निर्माण किया जाता है? तो यहाँ पर लार्सन एंड टुब्रो नाम की जो कंपनी है गुजरात की, इसके द्वारा कुल मिलाकर के सात अपतटीय गश्ती पोत का निर्माण किया जाना था और उसी क्रम में ये आपका सातवां जहाज था, यानी कि इससे पहले छह का निर्माण इनके द्वारा किया जा चुका है। भारतीय तटरक्षक बल की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 18 अगस्त 1978 को हुई थी और वर्तमान में महानिदेशक हैं इसके के नटराजन। और तमिलनाडु राज्य की बात हुई है तो राजधानी चेन्नई में है। बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं। इडापड्डी के पलानीस्वामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा में उनतालीस, राज्यसभा में अट्ठारह और विधानसभा में दो सौ चौंतीस सीटें हैं। राष्ट्रीय पार्क की बात करते हैं तो मुदुमलाई, मुकुर्ती, गुइंदी, मन्नार की खाड़ी और मना अनामलाई यहाँ के राष्ट्रीय पार्क हैं। टाइगर रिजर्व आपके हैं मुदुमलाई, सत्यमंगलम, कड़ाकल, मुंदनथरई और अनामलाई। बायोस्फीयर रिजर्व आपको एक मिलेगा जिसका नाम है point Calimere wild life sanctuary. मंदिर की बात करते हैं तो रंगनाथ स्वामी का मंदिर, महाबलीपुरम का मंदिर, बृहदेश्वर का मंदिर और मीनाक्षी मंदिर आपको यहाँ पर मिलेंगे। बाकी एलिफेंट रिजर्व भी आपके चार हैं, अनामलाई, नीलगिरी, कोयम्बटूर और श्रीविल्लिपुत्तूर। अगला राज्य है, अगला प्रश्न है, भारत के सबसे बड़े bank State Bank of India के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है दिनेश खारा की। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और मैंने आपको काफ़ी समय पहले ही बताया था कि जो हमारे यहाँ का बैंक बोर्ड ब्यूरो है उसके द्वारा दिनेश खारा के नाम को रिकमेंड किया गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के लिए। तो अब जाकर के केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ पर दिनेश खारा को अगले तीन वर्षों के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है। और ये स्थान किसका लेंगे? तो ये स्थान लेंगे रजनीश कुमार का। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी, यानी कि ये राष्ट्रीयकृत हुआ था और इसका मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में। अक्टूबर 2020 में किस देश ने जरकोन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इसका परीक्षण किया है रूस ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। आपको यहाँ पर थोड़ा सा याद रखना है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल के बारे में। तो ये एक ऐसी मिसाइल है जो कि मात्र 4.5 मिनट के अंदर 8 मैक की स्पीड से 450 किलोमीटर के लक्ष्य को भेज सकती है। ये घंटे नहीं है, ये आपके मिनट है, यानी कि इसकी जो स्पीड है वह साउंड के स्पीड से 8 गुना ज़्यादा है। और आपको नीचे कमेंट में बताना है कि आपके साउंड की स्पीड कितनी होती है। तो अभी हाल ही में रूस के द्वारा बैरेंट्स सागर में लक्ष्य को भेदने के लिए इसका परीक्षण किया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। रूस की बात करते हैं तो इसकी राजधानी मॉस्को में है, मुद्रा यहाँ की है रूबल और राष्ट्रपति यहाँ के हैं व्लादिमीर पुतिन। वहीं पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो हमारी ब्रह्मोस मिसाइल है ये एक प्रकार की सुपरसोनिक मिसाइल है। कैसी है? ये सुपरसोनिक मिसाइल है। तो हाइपरसोनिक काफ़ी एडवांस लेवल का एक मिसाइल होता है।
रूस की बात करते हैं तो ये आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं। दुनिया का क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा देश है वर्तमान में रसिया। न्यू कैलेडोनिया देश में हुए जनमत संग्रह में देश के लोगों ने किस देश से स्वतंत्रता प्राप्ति से इनकार कर दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, यानी कि फ्रांस। अब थोड़ा सा समझते हैं कि यहाँ पर मामला क्या है। तो बात है अठारह सौ तिरपन की। अठारह सौ तिरपन में दक्षिणी प्रशांत द्वीप समूह के जो भी आपके द्वीप थे उन सभी के ऊपर फ्रांस के द्वारा अधिकार कर लिया गया था। तो ये आप पहले लोकेशन देखिए, यहाँ पर आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया और ये हमारा है प्रशांत महासागर का पश्चिमी हिस्सा या फिर आप कह सकते हैं पश्चिमी दक्षिणी हिस्सा। तो यहाँ के जो भी द्वीप थे उन पर अधिकार कर लिया था फ्रांस ने और इसी क्रम में ये आपको मिलेगा न्यू कैलेडोनिया, जिसके ऊपर फ्रांस के द्वारा अधिकार कर लिया गया था। अब अधिकार यहाँ पर कर लिया तो जो यहाँ के नेटिव लोग हैं, यानी कि जो न्यू कैलेडोनिया के मूल निवासी हैं, उनके द्वारा लगातार फ्रांस से आज़ादी को लेकर के प्रदर्शन होते रहे और ये जो प्रदर्शन है वह काफ़ी लंबा चला। और इसी दौरान फाइनली 5 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को एक समझौता होता है जिसका नाम है नौमिया एकॉर्ड। तो नौमिया एकॉर्ड में ये निर्णय लिया गया कि 2018 में, 2020 में और 2022 में यहाँ पर जनमत संग्रह कराए जाएंगे। जनमत संग्रह में मुख्य रूप से एक प्रश्न पूछा जाएगा कि क्या आप फ्रांस की अधिकारिता को स्वीकार करते हैं या फिर आप लोग फ्रांस से अलग एक स्वतंत्र देश बनाना चाहते हैं। तो 2018 में हुआ था, उसमें भी फ्रांस विजेता रहा था, यानी कि ज़्यादातर लोग इस बात से सहमत हुए थे कि वह फ्रांस के उपनिवेश के रूप में रहना चाहते हैं। 2020 में भी समझौता अभी जनमत संग्रह हुआ है, इसमें भी ज़्यादातर लोगों ने यही कहा है कि वह फ्रांस की कॉलोनी के रूप में रहना चाहते हैं। अब एक बार 2022 में यहाँ पर जनमत संग्रह कराया जाएगा, उसके बाद में फाइनल डिसीजन होगा कि क्या न्यू कैलेडोनिया फ्रांस का एक उपनिवेश ही रहेगा या फिर एक स्वतंत्र देश के रूप में इसकी स्थापना की जाएगी। न्यू कैलेडोनिया की बात करते हैं तो राजधानी यहाँ की नोमिया है और वर्तमान में राष्ट्रपति हैं थियरी सैंता। तो लोकेशन मैंने आपको बता दिया, ये आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया के पूरब में और इसके बीच में आपको मिलेगा कोरल सी। किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा पहले राष्ट्रीय स्टार्टअप अवार्ड्स 2020 की घोषणा की गई? तो इसकी घोषणा की है हमारे रेलवे और व्यापार और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब राष्ट्रीय स्टार्टअप अवार्ड्स, तो जो भी हमारे देश के बेहतर स्टार्टअप हैं उनको यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। और इस पुरस्कार की बात करते हैं तो इसकी सबसे पहले परिकल्पना department for promotion of industry और इंटरनल ट्रेड के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर पुरस्कार किनको मिलता है? वह स्टार्टअप जिनके द्वारा इनोवेटिव प्रोडक्ट के ऊपर काम किया जाता है या फिर इस प्रकार के इनोवेटिव सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराए जाते हैं, उन स्टार्टअप को यहाँ पर अवार्ड दिया जाता है।
अब कुल मिलाकर के 12 आपके ऐसे फील्ड हैं और उन 12 फील्ड में 6 पैरामीटर हैं। 6 पैरामीटर कौन से? इनोवेशन, स्केलेबिलिटी, इकोनॉमिक इम्पैक्ट, उस स्टार्टअप का सोशल इम्पैक्ट क्या है, समावेशी और आपकी है डाइवर्सिटी यानी कि विविधता। तो ये आपके 6 पैरामीटर हैं जिनके आधार पर यहाँ पर स्टार्टअप को पुरस्कार दिया गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी विजेता स्टार्टअप होता है उसको 5 लाख रुपए का पुरस्कार मिलता है और 2 स्टार्टअप को पुरस्कार मिला है मुंबई के। एक आपका है तरल टेक एसपीएल जिसको शहरी सेवा श्रेणी में पुरस्कार मिला है और एक आपकी है बेल्दी थेरापेटिक्स जिसको स्वास्थ्य क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया गया है। तो दिया किसने है? पीयूष गोयल ने। ये आपको ध्यान रखना है। चेतन आनंद जिन्हें ट्रांसफॉर्म ब्रांड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, किस खेल से संबंधित है? तो ये आप देख सकते हैं, ये बैडमिंटन के पूर्व खिलाड़ी रहे थे और 2006 में जो आपके राष्ट्रमंडल खेल हुए थे मेलबर्न में, ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में, वहाँ पर इन्होंने कांस्य पदक जीता था। तो अब इनको यहाँ पर ट्रांसफॉर्म कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और ट्रांसफॉर्म के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि ये हमारे देश का पहला बैडमिंटन के क्षेत्र का ब्रांड है। अक्टूबर 2020 में किस केंद्रीय मंत्री ने इंडियन बैंक के ऑनलाइन बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम जिसका नाम है एमएसएमई प्रेरणा, इसको लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है निर्मला सीतारमन जी ने, जो कि हमारे देश के वित्त मंत्रालय के साथ साथ कारपोरेट मामलों के मंत्रालय के मंत्री हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये प्रोग्राम है क्या? तो देखिए, हमारे यहाँ पर एक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है जिसका नाम है इंडियन बैंक। तो इंडियन बैंक के द्वारा पूर्णौथा एंड कंपनी लिमिटेड के साथ में मिलकर के एमएसएमई क्षेत्र के जो भी हमारे उद्योग हैं उनको ऑनलाइन बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम के लिए एमएसएमई प्रेरणा को लॉन्च किया गया है। यानी कि जो भी हमारे यहाँ पर एमएसएमईज हैं उन सभी के बिजनेस को ग्रो करने के लिए एक प्रकार से मेंटर की भूमिका निभाएगा एमएसएमई प्रेरणा। इससे पहले हम लोगों ने इंडियन बैंक के बारे में डिस्कस किया था कि इन्होंने आईबीई नोट को लॉन्च किया जो कि एक ग्रीन टेक पहल है, और तमिलनाडु के जो मछुआरे हैं उनके लिए इन्होंने किसान क्रेडिट कार्ड लोन योजना को भी लॉन्च किया है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। बाकी इसकी स्थापना अगस्त 1907 में हुई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा तमिलनाडु के चेन्नई में। एमडी और सीईओ है पद्मजा चुंदरू। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2020 में किस बैंक के ई मुद्रा पोर्टल के साथ पीएम स्वनिधि पोर्टल के एपीआई इंटीग्रेशन को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब ये थोड़ा सा है क्या, आइए इसको समझते हैं। दरअसल बात है 1 जून 2020 की। तो जो हमारे यहाँ पर आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय है उसके द्वारा जो भी शहरों में फेरी लगाने वाले लोग हैं या फिर जो भी हमारे सड़कों के आसपास व्यापार करने वाले लोग हैं उनके लिए पीएम स्वनिधि योजना को लॉन्च किया गया था और इस योजना के अंतर्गत जो भी यहाँ पर स्ट्रीट वेंडर हैं वह 10 लाख रुपए तक का ऋण ले सकते हैं। तो इसके लिए एक हमारे पोर्टल को भी लॉन्च किया गया था और उसी पोर्टल को अब यहाँ पर एसबीआई ई मुद्रा पोर्टल के साथ में जोड़ दिया गया है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा यह होगा कि जो पीएम स्वनिधि के डेटा है वह आपके एसबीआई ई मुद्रा पोर्टल पे भी पहुंच जाएंगे। इससे जो भी हमारे स्ट्रीट वेंडर होंगे उनको ऋण देने में आसानी होगी। और आपको ध्यान रखना है कि पीएम स्वनिधि योजना ये आपके आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा संचालित की जा रही है, जिसके मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। और कल ही मैंने आपको बताया था कि इस योजना के अंतर्गत हाल ही में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा स्विगी कंपनी के साथ में समझौता किया गया है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2020 में टी ट्वेंटी क्रिकेट में 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं विराट कोहली, जो कि वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान भी हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो आईपीएल के दौरान रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और दिल्ली के बीच में मुकाबला हुआ और इसी दौरान रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के जो कप्तान हैं विराट कोहली, ये टी ट्वेंटी क्रिकेट में 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाता है कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में अभी तक सबसे ज़्यादा रन किस खिलाड़ी ने बनाए हैं, तो वह रिकॉर्ड है वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज क्रिस गेल के नाम पर। तो ये चीज़ें आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2020 में किस कंपनी को ग्रीन टेक सीएसआर अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है जिंदल स्टील और पावर लिमिटेड को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो यहाँ पर जिंदल स्टील और पावर लिमिटेड ने काम क्या किया है जिसके लिए उन्हें यह पुरस्कार मिला है। आपको शायद पता होगा कि जो भी हमारे देश में इस प्रकार की कंपनियां होती हैं उनके लिए एक होता है C S R fund, C S R fund यानी कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और इसके अंतर्गत उन कंपनियों के द्वारा समाज के लोगों की भलाई के लिए कुछ पैसा खर्च किया जाता है। तो जिंदल स्टील और पावर लिमिटेड के द्वारा अपने इस सी एस आर के अंतर्गत स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में कार्य किया गया, जिसके लिए इनको green tech corporate social responsibility award से सम्मानित किया गया है। तो ये रहा आज का current affairs. चलते चलते कुछ अन्य चीज़ें भी जान लेते हैं जो कि आपकी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। आपको नाम याद रखना है विशाल आनंद का, जो कि एक अभिनेता थे। इन्हें हम लोग भीष्म कोहली के नाम से भी जानते हैं। हाल ही में इनका अभिनिधन हो गया है।
केंद्र सरकार के द्वारा राजस्व घाटे के लिए राज्यों को बीस हजार करोड़ रुपए के देने की घोषणा की गई थी। आपको याद होगा कि केंद्र सरकार ने यह कहा था कि जो भी राज्यों के जीएसटी का हिस्सा है उसको केंद्र सरकार देने में असमर्थ है। तो जाहिर सी बात है, अगर राज्यों को उनका हिस्सा नहीं मिलेगा तो उनके खर्चे पूरे नहीं हो पाएंगे। तो अब केंद्र सरकार ने कहा है कि यहाँ पर राज्यों के घाटे के लिए बीस हजार करोड़ रुपए केंद्र सरकार देगी। दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री हैं मनीष सिसोदिया, इनके द्वारा गांधी जी के जीवन पर एक कॉफ़ी टेबल बुक जिसका नाम है बापू द अनफॉरगेटेबल, इस पुस्तक का विमोचन किया गया। एक हमारे यहाँ का निकाय है जिसका नाम है नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो, यानी कि bureau of civil aviation security, और इसके नए महानिदेशक के रूप में आईपीएस एम ए गणपति को नियुक्त किया गया है। तो इन्होंने स्थान किसका लिया है? तो इन्होंने स्थान लिया है राकेश अस्थाना का। राकेश अस्थाना जी के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये हमारे बीएसएफ के नए डीजीपी बन गए हैं, तो तभी से इसका पद रिक्त था और अब जाकर के यहाँ पर एम ए गणपति की इसके महानिदेशक के रूप में नियुक्ति हुई है। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने 10 लाख हैंड ग्रेनेड के लिए इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड के साथ में 400 करोड़ रुपए का समझौता किया है। यानी कि ये जो आपकी इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड है, इसके द्वारा 10 लाख हैंड ग्रेनेड बनाए जाएंगे और वे हमारे रक्षा मंत्रालय को दिए जाएंगे, जिससे हमारी सेनाएं उसका उपयोग कर सकें। तो ये रहा आज का कंप्लीट current affairs. अब आपके लिए आज के वीडियो से प्रश्न है, आईपीएल में सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? यानी कि कौन सा ऐसा भारतीय खिलाड़ी है जिसने हाईएस्ट स्कोर बनाया है आईपीएल के पूरे इतिहास में। कंप्यूटर में एमआईपीएस का अर्थ क्या होता है, यानी कि इसका पूरा नाम आपको बताना है। अंतरिक्ष में पहुंचने वाली पहली चीनी महिला कौन थी? चीनी का मतलब शुगर नहीं है, चीनी का मतलब है कि चीन देश की महिला कौन थी। नेत्रानी द्वीप आपको कहाँ पर मिलेगा? और औद्योगिक क्रांति यानी कि जो आपकी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था उसकी शुरुआत किस देश से हुई थी? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं। वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में आप अपना फीडबैक भी नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।